इंटरनेशनल योग चेंपियंशिप में हिमाचल के रामपूर के दूर दराज क्षेत्र गानवी के बच्चे बुलगारियां जाएंगे हाड कमपांती ठन में भी आजकल ये बच्चे चेंपियंशिप को लेकर तैयारियों में जूटे है इस प्रतियोगिता में हिस्सा लेने वाले प्रतिभागियों के नाम पहले भी कई खिताब है ट्रिपल एच योग एवं साधना केंद्र गानवी के माधम से इन प्रतिभागियों को तैयारी करवाई जा रही है हिमाचल परदेश के शिमला जिले के दूर दराज 15 बेश गानवी क्षेत्र के दो योगी इन दिनों अंतर राष्ट्रियो योग प्रतियोगिता के लिए अभिहास में जूटे है ट्रिपल एच योग एवं साधना केंद्र गानवी के योग शिक्षक रंजी सिंग दोनों प्रतिभागियों को योग की बारीकी से टिप्स दे रहे है ट्रिपल एच योग केंदर के चौथे स्थापना दिवस के अवसर पर गानुई में योगियों ने योग के माधियम से कर्तव दिखाए उनका लक्ष है कि रामपूर उप मंडल के इस दूर दराज खशेत्र को योग के मानचित्र पर लाया जाए अब तक ट्रिपल एच योग केंदर ने 28 गोल्डन बुक ऑफ वर्ड रिकॉर्ड दर्ड़ कर कीर्तिमान स्थापित किया है गानुई के पंशगाओं की रहने वाली कोशल्या जो वर्तमान में रामपूर कॉलिज में बीए छटे समेस्टर की छात्रा है उन्होंने योग में अपने हुनर से अब दक तीन गोल्डन बुक ऑफ वर्ड रिकॉर्ड अपने नामदर्ज किया है उनके साथ बुलगारिया में इंटरनेशनल वर्ड चेंपियंशिप में हिस्सा लेने के लिए रामपूर के गानुई क्षेत्र के मदारा गाओं के अनुझ है जो वर्तमान में रामपूर बॉय स्कूल में प्लसवन के छात्र है जून में बुल्गारिया में होने वाले इंटरनेशनल योग चेंपियनशिप में दोनों का चैयन हुआ है हिमाचल से बुल्गारिया जाने वाले यो दो योग सादक होंगे उनका लक्ष है कि अंतराष्ट्री स्तर पर हिमाचल परदेश का नाम रोशन हो मेरा नाम कौशलया है और आज यहां पे विश्व किर्टिमान योग गाउं घानुई में आज ट्रिपल एच योग समिती का स्थापना दिवस्ता इस उपलक्षे में हमने यहां पे योग की प्रदर्शनी भी दी और हम आगे के लिए भी त्यारियां कर रहे हैं क्यूंकि हमार यहां पे आज ट्रिपल एच योग समिती का स्थापना दिवस्ता और हमारा यहां पर चैन हुआ है योग समिती गानी का हम दो बच्चों का कौशलया दी और मेरा बाहर बुल्गारिया के लिए हमें वहां पर अपना प्रोग्राम दिखाना है और वहां पर फस्ट आना है हम सिटी चैनल के लिए रामपूर से विशेशर नेगी की रिपोर्ट